Morning dear parents and students आशा है कि आप सब घर पे सुरक्षित होंगे। आज का हमारा सुविचार है, पंछी कभी अपने बच्चों के भविष्य के लिए घोंसले बनाकर नहीं देते। वे तो बस उन्हें उड़ने की कला सिखाते हैं। तो इसका यह मतलब है, यहाँ पे आपको पंछी का उदाहरण दे के समझा है कि वो छोटे होते हैं तब उनके जो पेरेंट्स होते हैं, बड़े पंछी, वो उनकी केयर करते, पर थोड़े बड़े होने के बाद वो उनको सिर्फ सिखाते हैं कि हाँ ऐसा करो ऐसा करो। फिर उड़ना या घोंसला बनाना वो सब तो वो अपने आप ही सीखते हैं। तो इसका मतलब है अगर आपको पढ़ाई रिलेटेड या कोई भी प्रॉब्लम है तो आपके पेरेंट्स आपको थोड़ी हेल्प करेंगे, पर बाकी का काम तो आपको अपनी मेहनत से ही करना चाहिए। ऐसा नहीं कि ये सब काम मुझे नहीं आता है तो मेरे पेरेंट्स कर देंगे। समझ रहे हो ना आप? मतलब कि आप थोड़ी हेल्प ले सकते हो, पर बाकी का काम आपको खुद ही करना चाहिए, तो ही आप अपना काम अच्छे से कर पाओगे। ओके, आज हिंदी में हम चैप्टर नंबर <clears throat> सेवन, जिसका नाम है बरखा, तो ये चैप्टर हमने लास्ट वीडियो में सीखा था, पता है ना सबको? बरखा मतलब बारिश। तो ये कविता भी हमने रीड की थी, समझी थी। तो आज थोड़ा ऊपर ऊपर का रिवीजन कर देते हैं कि बरखा आती है तो कैसी आवाज़ आती है? छम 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 पानी बरसाती है। फिर बरखा आने से धरती की प्यास बुझ जाती है, धरती हरी भरी हो जाती है, ग्रीन हो जाती है। बरखा आने से लोग खुश हो जाते, हैप्पी हो जाते हैं। बच्चे घर से बाहर निकल के नाव बनाकर खेलते हैं, मेढक टर टर शोर मचाते हैं। फिर बरखा में अलग अलग लड़िया, लड़िया मतलब अलग अलग उसके रूप देखने को मिलते हैं, उसके वो अलग अलग धागे देखने को मिलते हैं। मीन्स आप देखोगे बरखा जब आती है बारिश, तो कोई कागज़ की नाव से खेलता है, कोई छतरी लेके घूमता है, मोर मन मन रख कर मन मतलब मन खुश करके नाचने लगते हैं। तो ये सब हमें बारिश के मौसम में ही देखने को मिलता है। फिर और क्या देखने को मिलता है? इंद्रधनुष, आप उसको रेनबो बोलते हो। तो इंद्रधनुष के जो रंग है वो अनोखे होते हैं। अगर हम इंद्रधनुष के रंग को देख लेते हैं तो हमारा मन शांत हो जाता है, खुश हो जाता है। ओके, ऐसे बरखा रानी क्या है? ऋतुओं की रानी है। सभी ऋतुओं में सबसे बेस्ट कौन है?
बरखा, इसलिए उसको रानी कहा है। बरखा नहीं होगी, बारिश नहीं होगी तो हमें खाना भी नहीं मिलेगा, अनाज नहीं पकेगा तो खाना नहीं मिलेगा, इसलिए उसको ऋतुओं की रानी कहा है। ओके, तो ये कविता अभी समझ में आ गई होगी सबको। चलो हम अब आगे देखते हैं। आज हम देखेंगे प्रश्नों के उत्तर। उसमें प्रश्न नंबर एक है, बरखा हमें क्या देती है? चलो इसका आंसर कौन बताएगा मुझे? बरखा यानी बारिश, तो बारिश हमें क्या देती है? वेरी गुड, बरखा हमें पानी देती है। बरखा हमें पानी देती है। सेकंड, लोगों के मन को कौन हर्षाता है? लोगों के मन को कौन खुश कर देता है? क्या आएगा आंसर? वही, लोगों के मन को बरखा हर्षाती है। लोगों के मन को बरखा हर्षाती है। बरखा का मतलब है बारिश। ओके, बरखा जब भी मैं बोलूँ आपको बारिश ही समझना है। बरखा और बारिश सेम वर्ड है, सिमिलर है। ओके, थ्री, बरखा का पानी कैसी आवाज करता है? बरखा का पानी कैसी आवाज करता है? कविता में हमने देखा कैसी आवाज करता है बरखा का पानी। वेरी गुड, बरखा का पानी छम छम आवाज करता है। बरखा का पानी छम छम आवाज करता है। फोर, मेढक बरखा होने पर कैसा शोर मचाता है? मेढक जब बारिश आती है तो कैसा शोर मचाता है, आवाज करता है? कौन बताएगा आंसर? जिसने कविता रीड की होगी उसको आएगा। चलो बोलो। मेढक बरखा होने पर टर टर शोर मचाता है। मेढक बरखा होने पर टर टर शोर मचाता है। नेक्स्ट, बच्चे बरखा आने पर क्या करते हैं? अभी बरखा आती है तो उस टाइम पे बच्चे क्या करते हैं? बच्चे बरखा आने पर घर से बाहर निकलकर कागज की नाव से खेलते हैं। क्या करते हैं बच्चे? जब बारिश आती है तो घर से बाहर निकलकर कागज की नाव से खेलते हैं।
नेक्स्ट, इंद्रधनुष के रंग को कैसा बताया गया है और क्यों? इंद्रधनुष के रंग को कैसा बताया गया है? इंद्रधनुष के रंग को निराले बताया गया है। कैसा की जगह क्या लिखना है आंसर आपको? निराले। निराले मतलब अनोखे, अनोखे बताया गया है। क्यों? क्योंकि वो हमारे मन को खुश कर देते हैं। क्योंकि वो हमारे मन को खुश कर देते हैं। चलो नेक्स्ट, प्रस्तुत कविता किस ऋतु पर आधारित है? किस ऋतु पर आधारित है ये कविता? आपने पढ़ी ना? कौन सी ऋतु का वर्णन किया गया है, बात की गई है? तो उसका आंसर है यह कविता वर्षा ऋतु पर आधारित है। यह कविता, यह मतलब बरखा कविता वर्षा ऋतु पर आधारित है। वर्षा ऋतु की बात की गई है। ओके बच्चों, समझ में आए क्वेश्चन आंसर? पहले सब क्वेश्चन के आंसर आपको अच्छे से पहले समझ के रीड करने हैं, उसके बाद ही आपकी हिंदी की नोटबुक में लिखने हैं। Okay, thank you, have a nice day.